Hello friends, welcome back to my YouTube channel College Journey With Abhishek. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जिस University के बारे में बताऊंगा वो University पंजाब की टॉप यूनिवर्सिटीज़ में आती है और उस University का आज तक का highest package है 1.2 करोड़ और उस University में आज तक 650 प्लस कंपनीज विजिट कर चुकी है और वो University NAAC से ए प्लस अप्रूव्ड University है। अगर मैं बात करूं उसकी लोकेशन की तो वो है patiyala पंजाब में। अगर मैं बात करूं इस University की कनेक्टिविटी की तो आप लोगों को 30 किलोमीटर की रेंज में रेलवे स्टेशन मिलता है और आप लोगों को 26 किलोमीटर की रेंज में एयरपोर्ट मिलता है। तो अब बात आती है इस University की, तो इस University का नाम है Chitkara University. अब आगे बढ़ते हैं वीडियो में। सबसे पहले मैं आप लोगों को University की कुछ बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड करता हूँ। सबसे पहले बात आती है University इस्टेब्लिश कब हुई थी, तो University इस्टेब्लिश हुई थी 2010 में। अगर अब मैं बात करूँ University के एरिया की तो University 50 प्लस एकर्स के अंदर स्प्रेडेड है और Chitkara University एक प्राइवेट University है। अगर अब मैं बात करूँ Chitkara University की रैंकिंग की, क्योंकि सबसे मेन चीज़ होती है किसी भी University या कॉलेज के लिए उसकी रैंकिंग। आप लोग रैंकिंग के बेस पे डिसाइड कर सकते हो आप लोगों को उस University में admission लेना है या नहीं। अगर मैं बात करूँ इसकी NIRF ranking की तो इसकी NIRF ranking 2020 में थी 180 से लेके 200 के बीच में और 2022 में इसकी NIRF ranking थी 144। और मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया था University NAAC से ए प्लस अप्रूव्ड University है। अब बात आती है University आप लोगों को कौन-कौन से कोर्स ऑफर करती है। वैसे तो University आप लोगों को काफ़ी कोर्सेज ऑफर करती है ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में। अगर मैं बात करूँ University के कुछ टॉप कोर्सेज़ की तो University के टॉप कोर्सेज हैं B tech, M tech, B B A, M B A, B C A, M C A, D pharma, B pharma, hotel management, mass media and communication. ये मैंने आप लोगों को University के कुछ टॉप कोर्सेज बताए। अगर आप लोगों को अदर कोर्सेज देखने हैं जो University प्रोवाइड करती है तो आप लोगों को स्क्रीन में दिख रहे होंगे, आप लोग चेक कर सकते हैं। और हाँ, University आप लोगों को B-tech में कई सारी ब्रांचेस प्रोवाइड करती है, जैसे C S C, computer science engineering, mechanical engineering, civil engineering, electrical engineering और भी कई सारी ब्रांचेस University आप लोगों को प्रोवाइड करती है B-tech में। अब बात करते हैं इन सब के fee की। सबसे पहले बात आती है B-tech की। अगर आप लोग B-tech कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग से करते हैं तो आप लोगों की पर सेमेस्टर की fee होगी 1 लाख। और अगर आप लोग B-tech करते हैं कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में और अगर आप लोग साथ में स्पेशलाइजेशन लेते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तो आप लोगों की पर सेमेस्टर की fee होगी 1,25,000। और अगर आप लोग किसी अदर कोर्स की fee देखना चाहते हैं तो आप लोगों को साइड में स्क्रीन में दिख रही होगी, आप लोग वहाँ से चेक कर सकते हैं। अगर अब मैं बात करूँ BBA की fee की तो अगर आप लोग Chitkara University से BBA करते हैं तो आप लोगों की पर सेमेस्टर की fee होगी 65,000 और अगर B.Com करते हैं तो आप लोगों की पर सेमेस्टर की fee होगी 60,000।
और अगर बीए करते हैं तो आप लोगों की पर सेमेस्टर की फ़ीस होगी फिफ्टी सेवन थाउजेंड। बाकी अदर कोर्सेज़ की फ़ीस आप लोग साइड में स्क्रीन में देख सकते हैं, बट आप लोगों को यहाँ पर उतने क्लियर नहीं दिख रहे होंगे। सो मैंने डिस्क्रिप्शन में कंप्लीट पीडीएफ बना के डाल दी है, University कौन-कौन से कोर्स ऑफर करती है और उन सब कोर्सेज़ के fee structure की, तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं। अब बात आती है आप लोग यहाँ admission कैसे ले सकते हो। सो अगर आप लोग B-tech में admission लेना चाहते हो तो आप लोग डायरेक्ट ले सकते हो ट्वेल्थ के बेस में भी और जेई के बेस में भी ले सकते हो। और अगर लॉ में लेना चाहते हो तो आप लोग क्लैट के बेस में ले सकते हो और ट्वेल्थ के बेस में भी ले सकते हो। तो आप लोगों की ट्वेल्थ में मिनिमम सिक्सटी परसेंट तो होनी चाहिए। और अगर मैं बात करूँ जेई की तो आप लोग जेई में क्वालिफाई होने चाहिए। अभी मैंने आप लोगों को बताया आप यहाँ admission कैसे ले सकते हो। अब बात आती है जब आप लोग अपनी ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद आपका package कैसा लगता है। अगर मैं बात करूँ University के आज तक के highest package की, तो जैसे मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग में बताया था University का आज तक का highest package है वन पॉइंट टू करोड़। और अगर मैं बात करूँ University के एवरेज package की, तो University का एवरेज package है नाइन से टेन एल पी ए के बीच में। और अगर मैं बात करूँ University के मिनिमम package की, तो University का मिनिमम package है फाइव से सिक्स एल पी ए के बीच में। तो आप लोग सोच सकते हैं जब University आप लोगों को मिनिमम package ही फाइव से सिक्स एल पी ए के बीच में प्रोवाइड कर रही है तो University आप लोगों के लिए कितनी हेल्पफुल होगी आप लोगों को फ्यूचर में placement लेने में। ये तो मैंने आप लोगों को placement के बारे में बताया। अब बात आती है University में कौन-कौन सी कंपनीज विजिट करती है। वैसे तो University में आज तक 650 प्लस कंपनीज विजिट कर चुकी है। सो अगर मैं बात करूँ University की उस टॉप कंपनीज़ की जो University में रेगुलर बेसिस में विजिट करती रहती है, वो है Google, Microsoft, Flipkart, Amazon, H C L, H P, Dell. ये तो मैंने आप लोगों को University की उस टॉप कंपनीज़ बताई। बाकी अगर आप लोग अदर कंपनीज़ देखना चाहते हो जो University में विजिट करती है तो वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप लोग वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। अब बात आती है इंटर्नशिप की, तो University में इंटर्नशिप के लिए भी काफ़ी कंपनीज़ विजिट करती है। तो वो कंपनीज़ हैं इन्फोसिस, विप्रो, महिंद्रा टेक, टी सी एस और भी कई सारी कंपनीज़ विजिट करती रहती है जो आप लोगों को इंटर्नशिप प्रोवाइड करती है ऑन कैंपस। और साथ ही साथ में ये सब कंपनीज़ आप लोगों को पेड इंटर्नशिप प्रोवाइड करती है। सो मैंने अब आप लोगों को University की placement, कंपनीज़ विजिटेड और इंटर्नशिप के लिए कौन-कौन सी कंपनीज़ आती है वो सब बताया। अब बात आती है University की फैकल्टी की। तो आप लोग सोच सकते हैं जब University में फॉरेन कंपनीज भी विजिट कर रही हैं एज लाइक गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, तो आप लोग सोच सकते हैं University की फैकल्टी कितनी वेल एक्सपीरियंस्ड होगी और University की most of the faculties PhD holder है। और फैकल्टी आप लोगों को काफ़ी सपोर्ट करती है अगर आप लोग किसी भी प्रोजेक्ट में वर्क करते हैं। अगर आप लोग खुद का कोई स्टार्टअप करते हैं तो University आप लोगों को फाइनेंशियल सपोर्ट भी करती है। अब बात आती है फैसिलिटीज़ की, तो University आप लोगों को काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करती है। जैसे University आप लोगों को स्पोर्ट्स प्रोवाइड करती है, indoor sports, outdoor sports. Outdoor sports में जैसे volleyball court, basketball court, long table tennis court, football ground, cricket ground और भी कई सारे स्पोर्ट्स प्रोवाइड करती है।
और आप लोगों को वाईफाई प्रोवाइड करती है ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए, और University में आप लोगों को कैफ़े भी प्रोवाइड होता है। तो ये तो मैंने आप लोगों को University की फैसिलिटीज़ के बारे में बताया। अब बात आती है University के हॉस्टल की। तो University आप लोगों को ऑन कैंपस ही हॉस्टल प्रोवाइड करती है for both boys and girls. अगर अब मैं बात करूँ मेस की, तो आप लोगों को मेस में एक दिन में चार मील्स प्रोवाइड होती हैं, एक ब्रेकफास्ट, एक लंच, एक स्नैक्स और एक डिनर। और आप लोगों को वीक में 25 प्लस मील्स प्रोवाइड होती है। सो गाइस, अब मैंने आप लोगों को एक कंप्लीट ओवरव्यू दे दिया Chitkara University का। अगर आप लोगों की तब भी कोई क्वेरी रह जाती है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक गूगल फॉर्म प्रोवाइड कर दिया है, आप उस गूगल फॉर्म में अपनी क्वेरी लिख के सबमिट कर सकते हैं। नहीं तो मैंने एक फ़ोन नंबर ही प्रोवाइड कर दिया है, आप लोग डायरेक्ट कॉल करके भी अपनी क्वेरी पूछ सकते हैं। सो दोस्तों, जब आप लोग 100% कंफर्म हो जाते हैं, आप लोगों को Chitkara University में ही admission लेना है, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक डिस्काउंट लिंक भी प्रोवाइड कर दी है। अगर आप लोग मेरी लिंक को यूज़ करके किसी भी कोर्स के लिए एप्लीकेशन फॉर्म भरते हैं तो आप लोगों की 50% fee रिड्यूस हो जाती है। तो अब मैंने आप लोगों को हर एक चीज़ बता दी है Chitkara University के बारे में। सो होप सो आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए, और अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलो मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, स्टे ट्यून।